Hi friends, cook with KSHAMA में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं fish curry. Fish curry बनाना है आज। तो आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलना और बाजू में जो बेल है उसे भी दबाना ना भूलना, ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए तो फिर आज हम बनाना शुरू करते हैं fish curry. Fish curry बनाने से पहले फ़िश, एक किलो फ़िश लिए हमने और बड़े बर्तन में ली है और अच्छे से धो ली है। इसे पहले अच्छे से धोना है, साफ़ करना है। एक बड़े बर्तन में ली है, मैरिनेट करना है अभी इसे, इसलिए हमने बड़े बर्तन में ली है। मसाला जो है अच्छे से मिला सके। अभी इसमें नमक डालना है, स्वाद अनुसार नमक डालना है। लाल मिर्ची डालनी है, एक चम्मच लाल मिर्ची, आधा चम्मच हल्दी, मसाला आधा चम्मच मसाला, धनिया पाउडर, हरा धनिया, एक नींबू का रस, थोड़ा अदरक लहसुन की पेस्ट, हरा धनिया जो है हमने थोड़ा पिसा हुआ डाला है। अभी इसे अच्छे से मैरिनेट करना है और एक चम्मच तेल। अभी इसे अच्छे से मिक्स करना है और ढक्कन रख के थोड़ी देर के लिए वैसे ही रखना है। तब तक हम मसाला बना लेंगे। मसाला बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें अभी ये कढ़ाई में मसाला बनाना है। दो प्याज लिए हैं, टमाटर, एक टमाटर, खसखस, दो चम्मच खसखस, खड़ा धनिया और खड़े मसाले लिए हैं। बहुत ही कम खड़े मसाले लिए हैं, ज़्यादा नहीं लेना है। कलमी जो है छोटा सा टुकड़ा लेना है, इलायची, लवंग, सभी खड़ा मसाले जो है, खड़े मसाले बहुत ही कम लेना है। अगर कलमी ज़्यादा हो गई तो सब्जी में टेस्ट अच्छा नहीं आता, पूरा कलमी का कलमी की बास आती है और टेस्ट अच्छी नहीं लगती, इसलिए सभी मसाले जो है बहुत ही कम लेना है। अभी हरा धनिया हमने अच्छे से बारीक करके लिया है, साफ़ करके लिया है। नारियल का बुरादा लिया है आधा कटोरी, छोटी कटोरी से, और थोड़ी चना दाल ली है। चना दाल से सब्जी में गाढ़ापन भी आता है और कलर भी अच्छा आता है, टेस्ट भी अच्छी आती है। धनिया लिया है, प्याज लिए है, धनिया पूड़ ली है और खड़ा धनिया धनिया पाउडर भी लिया है और खड़ा धनिया भी लिया है। अभी हमने सभी मसाले एक साथ पकाना है। अभी हमने प्याज डाल दिए हैं, दो प्याज डाले हैं खड़े काट के, और एक टमाटर और हरा धनिया, एक कटोरी हमने हरा धनिया डाला है। इससे सब्जी में टेस्ट बहुत अच्छा आता है और कलर भी बहुत अच्छा आता है। खड़े धनिए, खड़ा धनिया जो है वो डालना है। एक चम्मच खड़ा धनिया, दो चम्मच खसखस और थोड़ी चना दाल। छोटी कटोरी से आधा कटोरी हमने चना डाल ली है। अभी ये पूरा मसाला जो है कम आंच पे अच्छे से पकाना है, पूरा लाल होने तक पकाना है। अभी थोड़ी देर के बाद हमने नारियल का बुरादा डाल दिया है। अभी इसे कम गैस में अच्छे से पकाना है। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन अच्छे से पकाना है और पूरा ठंडा होने के बाद इसे पीसना है, पानी डाल के पीसना है, अच्छे से पेस्ट बनानी है इसकी बारीक। तब तक हम इधर फ़िश फ्राई कर लेंगे। एक तवे पे हमने तेल डाल दिया है और अभी इसके ऊपर पीसेस डाल देंगे। दूर दूर, थोड़ी दूर, पास पास नहीं डालना है, थोड़ी दूर डालना है। इस अभी एक साइड होने के बाद दूसरी साइड में पलटना है और फ्राई होने के बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेना है। अभी एक प्लेट में हमने निकाल लिए हैं पीसे। अभी पीसेस एक प्लेट में निकालने के बाद हमें करी बनानी है। करी बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में तेल डाला है। ये सब्जी के लिए तेल थोड़ा ज़्यादा ही होना, कम नहीं होना, कम डालना नहीं है और बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है। अभी हमने अदरक लहसुन की पेस्ट डाल दी है एक चम्मच। इसे थोड़ी देर भूनने के बाद, अच्छे से पेस्ट होने के बाद ये मसाला डाल देंगे। अभी जो मसाला बारीक किया हुआ है, अभी ये मसाला जो है अच्छे से हिलाना है जब तक इसका तेल न छूट जाए और ब्राउन कलर आने तक इसे अच्छे से पकाना है। पूरा ब्राउन कलर जो है वो आने को होना और तेल छूटने के होना, तेल छूटने को होना। पूरा अगर मसाला पूरा तेल छूटने लगे तभी हमने मसाले डालने हैं। हमने दो चम्मच लाल मिर्ची, नमक स्वादानुसार, धनिया पाउडर, मसाला एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच मसाला और ये शाही गरम मसाला डाल देना है थोड़ा। इससे सब्जी में टेस्ट अच्छा आता है। आधा चम्मच हमने शाही गरम मसाला डाल दिया है और अभी सभी मसाले जो है ये कम आंच पे पकने देना है। और ये लाल मिर्ची जो है वो तेल में अच्छे से पकने देना है। इससे सब्जी में कलर अच्छा आता है, लाल रंग आता है और तीखापन भी नहीं आता है। अभी ये रस्सा जो है अपना पतला है, थोड़ी देर के बाद ये गाढ़ा आ जाएगा। जैसे जैसे सब्जी ठंडी होने लगेंगी वैसा वैसा ये रस्सा जो है वो गाढ़ा आता है और कलर भी चेंज होता है। दस मिनट के बाद सब्जी का कलर चेंज होने लगता है और रस्सा भी गाढ़ा होने लगता है। अभी एक उबाल आने के बाद गैस बंद कर देंगे। देखिए इतना गाढ़ा है, बाद में ये बहुत गाढ़ा आता है रस्सा। अपने हमने को पतला नहीं रखना है, हमने रस्सा जो है वो पतला नहीं रखना है। ऊपर से हरा धनिया डाल देना है। अब ये थोड़ी देर के बाद सब्जी जो है वो पूरी लाल दिखेंगी और गाढ़ा रस्सा आ जाएगा। ये देखिए हमारी सर्विंग प्लेट में सब्जी निकाल ली है और थोड़ा ऊपर से धनिया डाल दिया है। देखिए हमारी अभी fish curry तैयार हो गई है। आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट्स करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।